Hello guys, welcome back to my video. हाँ जी, वापस आने का धन्यवाद। आपके लिए मैं फिर से आपकी सेवा में प्रकट हो गया हूँ। आपके लिए सेकंड पार्ट मैंने बनाया है पीवाईक्यूज का, Marketing Management का। तो अगर आपने गलती से फर्स्ट पार्ट मिस कर दिया है तो गाइस पहले वो जाके अटेंड करो, अदरवाइज वो वाले क्वेश्चन मिस हो जाएंगे आपके। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन ये रहा आपकी टीवी स्क्रीन पर दस हजार रुपए के लिए। ठीक है, the extrinsic properties of a product or service, including the ways in which brand attempts to meet customers' psychology and or social needs. ठीक है, physiological and social needs. तो भैया ये कह रहा है कि भाई कोई extrinsic properties होती हैं एक प्रोडक्ट की। Extrinsic मतलब एक्सटर्नल, एक्सटर्नल मतलब जो बाहरी दिखती हैं, आंखों से देख सकते हो जिसको आप, ठीक है। तो extrinsic properties of a product और service including the ways in which brand attempts to meet customers physiological and social needs, जो कि एक्सटर्नल फीचर्स जो आपके, अ, कस्टमर के फिजियोलॉजिकल और सोशल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है। तो भैया ऑप्शन हमारे सामने दे रखे हैं brand judgement, brand resonance, brand imagery और brand performance. भैया क्या होता है ये मैं बताता हूँ। चलो, पहला है ब्रांड जजमेंट। आपने प्रोडक्ट खरीदा, आपने प्रोडक्ट को यूज किया, आपने कुछ उसके बारे में फी-, अ, अपनी माइंड में चीजें बनाई कि यार ये प्रोडक्ट ऐसा है, ये वैसा है, अच्छा नहीं लगा, बहुत अच्छा लगा। आपने जज किया उस प्रोडक्ट को, आपने यूज किया, इस्तेमाल किया और आपने देखा यार ये मेरे मतलब का है भी या नहीं, तो जज किया आपने। तो ब्रांड जजमेंट मतलब कस्टमर को आपका प्रोडक्ट कैसा लगा, ब्रांड जजमेंट। सेकंड है brand resonance. Resonance का मतलब यहाँ पे होता है बेटा रिलेशनशिप। Resonance मतलब रिलेशनशिप। रिलेशनशिप वाला कौन सा सर? बॉयफ्रेंड वाला? ऐसी बातें मेरे सामने मत करो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला ऐसा नहीं है। Resonance मतलब ब्रांड जो एक कस्टमर के साथ रिलेशनशिप बनाता है। कौन सा वाला रिलेशनशिप? ब्रांड अपने कस्टमर के साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाना चाहता है, लॉय-, अ, लॉयल्टी जिसको कहते हैं, लॉयल्टी बनाना चाहता है। लॉयल्टी मतलब कि भाई अगर ये प्रोडक्ट के बारे में सोचे, अगर ये गाड़ी खरीदने का सोचे तो सिर्फ इसको एक ही ब्रांड का याद आए, टोयोटा, टोयोटा ही याद आए। या अगर ये let's suppose toothpaste खरीदने की सोचे तो इसको सिर्फ कोलगेट याद आए। ये रिलेशनशिप, ठीक है। ब्रांड resonance मतलब कि ब्रांड अपने आप को गाड़ना चाहता है जो भी कस्टमर है उसके दिमाग में। उसके बाद है brand imagery. Imagery मतलब ब्रांड के बारे में लोग क्या सोचते हैं, ब्रांड के बारे में क्या एक इमेज है, पॉजिटिव इमेज है, नेगेटिव इमेज है। लोग कहते हैं अच्छा यार ये तो बहुत अच्छा फोन होता है, इसका, इसका सैमसंग के फोन बहुत अच्छे होते हैं, कैमरा बहुत अच्छा होता है, ठीक है। Performance, brand performance, कैसा वो परफॉर्म कर रहा है, क्या जो जिस वजह से मैंने उसको खरीदा था, उस प्रोडक्ट को जिस वजह से मैंने इस ब्रांड के प्रोडक्ट को खरीदा था, क्या वो उस लेवल पे काम कर पा रहा है मेरे लिए या नहीं, performance दे रहा है या नहीं।
That is what is performance. तो अब पढ़ते हैं extrinsic properties of a brand या प्रोडक्ट और services including the ways in which the brand attempts to meet the customer physiological and social needs. भाई फिजियोलॉजिकल एंड सोशल नीड्स मतलब मेरे को अपना प्रोडक्ट, यानी कि मेरे को उस प्रोडक्ट को लेना है जिसकी इमेज अच्छी हो, फिजियोलॉजिकल एंड सोशल नीड्स को जो मेरी मीट करे, जिसके बारे में लोग अच्छी अच्छी बातें करें कि सैमसंग के फोन बड़े अच्छे होते हैं, इमेज अच्छी है, सैमसंग कंपनी बहुत अच्छी है, लाइक that brand image. आगे चलते हैं। Which of the following is an example of real need. अब देखो रियल नीड मैं समझाने से पहले आपको एक एक करके पहले इन ऑप्शंस को समझते हैं और ये क्या बोलना चाह रहे हैं ये समझते हैं। The customer wants an inexpensive mobile phone. भाई कस्टमर गया दुकान पे, बोलता भैया सस्ते वाला फोन दो। उसने बोला सस्ते वाला फोन चाहिए मेरे को। क्या बोला? सस्ते वाला फोन चाहिए, इनएक्सपेंसिव, मुंह से बोला, स्टेट किया, stated, S T A T E D, stated needs, मुंह से बताया गया, वर्बली बोला गया कि भैया मेरे को ये चीज होनी चाहिए, कैमरा अच्छा होना चाहिए, मेरा चार्जर फास्ट चार्जर होना चाहिए, मेरे फोन की बैटरी बहुत लंबी चलनी चाहिए, मेरे को गाड़ी चाहिए जो, आ, उसमें एसी बड़ा अच्छा हो या फिर, अ, टॉप स्पीड बड़ी तेज चलती हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका स्टेटेड नीड। तो पहला वाला आपका स्टेटेड नीड। अगला क्या कह रहा है? Customer wants a car whose operational cost but not initial price is low. Operational cost, operational, भैया मेरे को जो गाड़ी है वो सस्ते में चले, कम डीजल फूके, ठीक है, कम पेट्रोल पिए, एसी हो, फाइव स्टार हो, कम बिजली पिए, चलते टाइम पूरी पूरी रात चलाऊं, पांच स्टार एसी, बहुत कम बिल आए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सस्ता, चलने में, खरीदने में नहीं, चलाने में सस्ता पड़े, याद रखना, खरीदने में नहीं चलाने में सस्ता, तो वो हो जाएगा हमारा रियल नीड, असली नीड, ठीक है। अगला चलते हैं थर्ड वाला, customer expects a good service from the dealer. भाई जब भी हम कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, हम, अ, जाके दुकानदार को यूजुअली नहीं पूछते हैं कि भैया आफ्टर सेल service कैसी है, ये क्या है, वो क्या है, सही तो होगा। तो ये सब चीजें हम बोलते नहीं है, अनस्टेटेड है, बट हमें चाहिए है। हमने बोला नहीं, इसका मतलब ये नहीं हमें चाहिए नहीं। हमने कोई फोन खरीदा, उसकी आफ्टर सेल service हमें चाहिए अच्छी, लेकिन हम पूछें या ना पूछें उससे मतलब नहीं है। तो ये अनस्टेटेड है, अनस्टेटेड नीड। अनस्टेटेड मतलब कि भाई मैं जाके दुकानदार को ये नहीं, फोन खरीदने जाता हूं तो मैं ये नहीं बोलता भैया आफ्टर सेल service अच्छी होने वाला फोन दिखाओ, हम बोलते हैं भैया अच्छा कैमरा होना चाहिए, तो वो स्टेटेड हो जाएगा। और जो हमने नहीं बोली मुंह से लेकिन हमें चाहिए वो हो जाएगी अनस्टेटेड नीड। अगला है customer wants a friend to see him as a savvy customer. भैया स्मार्ट, सुंदर, सुंदर नहीं स्मार्ट, स्मार्ट मतलब दिमाग से अच्छा, यानी कि सैवी कस्टमर। अब देखो सैवी कस्टमर क्या होता है, ये होती है हमारी सीक्रेट नीड।
मतलब मैं चाहता हूं कि मेरे दोस्तों में चार चार पांच दोस्त हो, उनमें मेरी एक रेपो अच्छी हो, मेरे बारे में वो अच्छी अच्छी बातें करें, बोले यार इसको तो बहुत अक्ल है, इसको तो ब्रांड्स की बहुत कॉन्शियसनेस है। मेरे से चार बंदे आके पूछे भैया मेरे को ये खरीदना है, आप बता दो, आपके पास तो बहुत नॉलेज है, आप बता दो थोड़ा कि कौन सा लेना चाहिए। ये मेरी सीक्रेट नीड है, इसी वजह से मैं नए नए फोन्स लेता हूँ, इसी वजह से मैं दुनिया के सामने अच्छा दिखाने की कोशिश करता हूँ अपने आप को। तो that is my secret need. चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी टीवी स्क्रीन पर पचास हजार रुपए के लिए ये रहा। Following statements related to the function of marketing channel. ठीक है भाई, कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं marketing channel के बारे में। marketing channel जहां तक मैं आपको याद दिला दूं तो वो होता है उसमें रॉ मटेरियल से लेकर फिनिश गुड्स जो हमारे सेल आउट होते हैं अल्टीमेट कंज्यूमर को, तो उसमें जितने भी सारे लोग होते हैं उनको सेलर्स बोल सकते हैं। जैसे सबसे पहला कौन होता है, होलसेलर, रिटेल, मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर के बाद जाता है होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, रिटेलर से कंज्यूमर, कंज्यूमर के बाद पेट में जाता है उसके खाना, कहीं और नहीं जाता। ठीक है, ये हो गया हमारा marketing चैनल्स। ठीक है, पढ़ते हैं पहली स्टेटमेंट क्या करिए। Channel members do not gather information about potential and current customer, competitors and other actors and force into the marketing environment. क्या कह रहा है ये? Channel members do not gather information, channel member कोई इंफॉर्मेशन गैदर नहीं करते, ठीक है, about potential customers, current customers, competitors, okay, other actors and forces in the marketing environment. Very good. कोई इंफॉर्मेशन गैदर नहीं करते हैं वो लोग channel members, मगर फिर भी उनका बिजनेस बढ़िया चल रहा है। वेरी वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कैसे हो सकता है भाई ये मेरी बात बताओ? आंख बंद करके मैं बैठ जाता हूं, कान बंद करके बैठ जाता हूं, हो जाएगा, मुंह भी बंद करके बैठ जाता हूं, पढ़ा लूंगा मैं। सिमिलरली चैनल पार्टनर अपने इंफॉर्मेशन ही गैदर नहीं करेगा पोटेंशियल और करंट कस्टमर के बारे में, कॉम्पिटिटर के बारे में, अदर फैक्टर्स के बारे में, कहां से चला लेगा वो बिजनेस? तो भैया वेरी बैड, गलत स्टेटमेंट है ये। ठीक है, अगली बताओ। Channel members acquire fund to finance inventories at different level of marketing channel. सही बात है भाई, बिजनेस करने के लिए पैसा चाहिए होता है, फंड्स अरेंज करने पड़ते हैं, फाइनेंसेस इन्वेंट्री अरेंज करनी पड़ती है अलग अलग डिफरेंट लेवल्स के लिए, तो ये होता है। ये सही स्टेटमेंट है भाई, पैसा चाहिए चैनल मेंबर्स को इन्वेंट्री को मैनेज करने के लिए, अगले लेवल पे पहुंचाने के लिए। तो भैया हमारी यहाँ पे होगी पहली स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट, दूसरी करेक्ट, तो आंसर नंबर फोर। अगला क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे हम। अगला है एक लाख रुपए का क्वेश्चन आपकी टीवी स्क्रीन पर, जो कि है चौथा। Which one of the following attributes of advertising related to launching a new product calls for spending all advertising budget in a single period? भाई ये कह रहा है मेरे पास मान लो एक लाख रुपए है, कितने हैं मेरे पास? एक लाख बीस हजार रुपए, ठीक है, मेरे पास एक लाख बीस हजार रुपए हैं। ये कह रहा है कि भैया एक ही, अब एक लाख बीस हजार में एक साथ स्पेंड कर देता हूं, एक साथ।
एक साथ सारा पैसा लगा दो, ठीक है। क्या कह रहा है ये? New product calls for spending all the advertising budget in a single period. तो एक एक करके एक एक टर्म समझते हैं, ठीक है। तो भाई पहली टर्म कह रही है पल्सिंग। पल्सिंग, पल्स रेट नापो भैया, इसकी पल्स रेट नापो। पल्सिंग क्या होती है देखो, एक ना मशीन होती है ना जैसे चलती है दिल की, दिग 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 दिग, ऐसे ही चलता है ना कुछ, दिग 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 दिग, है ना। तो भैया ये क्या है, ऐसा ही कुछ है हमारा एडवर्टाइजिंग बजट। पल्सिंग में क्या होता है कि हमने कुछ पीरियड में कुछ नहीं अमाउंट स्पेंड किया, कुछ पीरियड में हमने बहुत ज्यादा स्पेंड कर दिया, किसी पीरियड में हमने कुछ नहीं स्पेंड किया। मतलब let's suppose जनवरी में मैंने let's suppose पाँच सौ रुपये लगाए थे एडवर्टाइजिंग के, फरवरी में मैंने मन किया चलो यार फेब हो गया है, अच्छा समय चल रहा है शायद, तो दस हजार रुपये लगा दिए, ठीक है। मार्च में मैंने कहा यार आ, पिछली बार ज्यादा लगा दिया था, इस बार नहीं लगाते, ठीक है। मार्च में मैंने कहा जीरो। अप्रैल में मैंने फिर लगा दिए, अप्रैल में मैंने पचास हजार रुपये लगा दिए। ऐसे ही जो मन कर रहा है। पल्सिंग मतलब बस समझ जाओ, ठीक है। तो ये है पल्सिंग। पल्सिंग का मतलब है कि भाई जो मेरा मन कर रहा है मैं वैसे करता जा रहा हूँ। तो पल्सिंग मतलब एक पैटर्न नहीं है, दिल की धड़कन की तरह ऐसे हम पैसे लगा रहे हैं एडवर्टाइजिंग के, एडवर्टाइजिंग के पैसे, एडवर्टाइजिंग कर रहे हैं, ठीक है। अगला क्या है, कंटिन्यूटी। मेरे पास एक लाख बीस हजार रुपए है और साल में आपको पता है कितने महीने होते हैं, बारह हजार, बारह, बारह महीने होते हैं, ठीक है। तो बारह महीने मतलब हर महीने मैंने कितना लगाया बच्चों, दस दस हजार रुपए per month, ten thousand per month P M, ठीक है। कंटिन्यूटी सिंपल है भाई, एक ही अमाउंट लगाता चला गया हर महीने के लिए। कॉन्सेंट्रेशन, बेटा ये है कॉन्सेंट्रेशन, आपके पास भी कॉन्सेंट्रेशन स्ट्रांग होनी चाहिए। ध्यान से सुनो मेरी बात, कॉन्सेंट्रेशन से सुनो। देखो कॉन्सेंट्रेशन का मतलब है कि भैया मेरे पास एक लाख बीस हजार रुपए है और मुझे पता है जनवरी में कोई लगाने का फायदा नहीं, फरवरी में कोई लगाने का फायदा नहीं, मार्च में, अप्रैल में, मई में, जून में, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, दिसंबर। मेरे को पता है भाई एसी मैं बनाता हूँ, एसी चलते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अप्रैल में खरीदते हैं, मई में खरीदते हैं, मार्च अप्रैल में। तो ये तीन महीने में मैंने पूरा का पूरा अपना पैसा लगा दिया, एक लाख बीस हजार रुपये पूरा लगा दिया। ना जनवरी में लगाया एक रुपये भी, ना फरवरी में लगाया एक रुपये भी, ना दिसंबर में लगाया एक रुपये भी, ना नवंबर में लगाया, बीच में लगा दिया। मार्च अप्रैल मई में मैंने पूरा का पूरा पैसा जो मेरे पास एक लाख बीस हजार का बजट था पूरा लगा दिया, ठीक है। और फ्लाइटिंग, फ्लाइटिंग मतलब, फ्लाइटिंग मतलब देखो फ्लाइट जैसे उड़ती है फिर टेक ऑफ लैंड होती है, फिर फिर टेक ऑफ होती है, फिर लैंड होती है, फ्लाइट होता है ना वही वाला। अब देखो यहाँ पे क्या है, मैं कांस्टेंट तो रखूंगा हर महीने, let's suppose इतना तो लगाऊंगा ही लगाऊंगा, दो हजार रुपये पर मंथ लगाऊंगा ही लगाऊंगा, पर किसी महीने मैंने दस हजार भी लगा दिया, फिर वापस दो हजार पे आ गया, फिर लगा दिया दस हजार लगा दिया, फिर दो हजार, फिर दस हजार, फिर दो हजार। फ्लाइटिंग मतलब किसी किसी स्पेसिफिक महीनों में मैंने ज्यादा लगा दिया, किसी किसी स्पेसिफिक महीनों में मैंने कम लगा दिया, तो ये हो जाएगा हमारा फ्लाइटिंग। अब चलते हैं क्वेश्चन पे, आंसर पे। क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई एक ही पीरियड में मैंने सारा पैसा लगा दिया। भैया बताओ कौन सा हुआ हो बच्चों, आप मेरे को बताओ, मेरे को नहीं पता।
सर अभी तो समझाया आपने, थर्ड वाला है, क्या ड्रामा कर रहे हो, आगे बढ़ो। चलो question number five, select the correct code, assertion and reasoning. ठीक है भाई, एसर्शन और रीजनिंग मैं बता देता हूँ। देखो बच्चों, एसर्शन और रीजनिंग में कैसे करना है मैं बताता हूँ अभी आपको कि भाई कैसा अगर क्वेश्चन आया एसर्शन और रीजनिंग कैसे करते हैं उसको। एक तो होता है स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट वन सही है, स्टेटमेंट टू सही है। एक होता है असर्शन, एक होता है रीजनिंग। इसमें क्या होता है कि स्टेटमेंट वाले में तो कोई सिंपल सा कुछ दिमाग नहीं लगाना होता, उसमें भाई पहली स्टेटमेंट पढ़ो सही है तो टिक, गलत है तो कट, ठीक है। दूसरी स्टेटमेंट पढ़ो सही है तो टिक, गलत है तो कट। अब एसर्शन रीजनिंग में देखो दो ऑप्शन सही हो जाती हैं, दोनों सही हो तब भी। देखो ए पढ़ी आपने लगा यार ये सही है, बी पढ़ी रीजनिंग पढ़ी आपने वो कही सही है, ये कह रहा है कि सही तो है बट क्या वो राइट एक्सप्लेन कर रहा है। A and R are correct, R is the right explanation of it. और अगला बोलेगा A and R are correct, R is not the right explanation. क्या वो एक्सप्लेन कर रही है उस चीज को? चलो करके देखते हैं एक्सप्लेन कर रही है या नहीं। पहले तो ये देखते हैं कि सही है या नहीं, ठीक है। तो पहले company should measure profitability of the products, of their products, territories, customer group, segments, trade channel and order sizes. भाई कंपनी को प्रॉफिटेबिलिटी को मेजर करना चाहिए अपने प्रोडक्ट्स की कि भाई मैं जो प्रोडक्ट बना रहा हूं क्या वो प्रॉफिटेबल है या लॉस में जा रहा है, ठीक है। दूसरा कस्टमर ग्रुप्स की प्रॉफिटेबिलिटी की भाई इस सेगमेंट के लोग क्या पैसा देने में कतराते हैं या दे देते हैं, ठीक है, ठीक है, ये सारी चीजें हम चेक कर लेंगे। उसका ये स्टेटमेंट सही लग रही है, ठीक है, पहली वाली सही है। दूसरी वाली पढ़ लेते हैं, measure of profitability helps company determine whether to expand, to reduce, to eliminate any product और marketing activities to ensure profitability control. बिल्कुल सही बात बोल दी भाई कि अगर मेरे को प्रॉफिट दे रहा है एक प्रोडक्ट और एक नहीं दे रहा, तो क्या मेरे को जो नहीं दे रहा उसको बंद नहीं करना चाहिए, है या नहीं? सही बात लिखी है, दोनों स्टेटमेंट सही है, पर क्या रीजनिंग एसर्शन को एक्सप्लेन कर रही है? अब देखो इसकी ट्रिक मैं बताता हूं आप लोगों को, आज जादुई टिका टिक सिखाई देता हूं मैं आपको, ठीक है। देखो सुनो, एसर्शन और रीजनिंग का बीच में आपस में लिंक है या नहीं ये तो चेक करना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप ए वन या टू कराओगे, वन कर दोगे तो वो भी हो सकता है सही हो, टू करोगे वो भी हो सकता है सही हो, क्योंकि देखो दोनों ही कह रहे हैं बोथ आर करेक्ट, ठीक, बट हमारे को ही बताना रीजन है या नहीं। अब उसके लिए देखो आपको ना दोनों स्टेटमेंट साथ में पढ़नी है, लेकिन बीच में आप लगा दो दिस इज बिकॉज, ये मुकुल का फॉर्मूला है, ठीक है, मेरा फॉर्मूला है कि भाई ये लगा दोगे तो आपको ये कहीं पे नहीं सीखने को मिलेगा, किसी बुक में नहीं मिलेगा कि ऐसे लगाओगे तो आपका चलेगा। तो करके देखते हैं, चलो।
Companies should measure the profitability of their products, territories, customer groups, segments, trade channels, and order sizes. This is because measuring measure of profitability helps company determine whether to expand, to reduce, to eliminate any product or marketing activity and ensure. देखो इन दोनों स्टेटमेंट के बीच में लिंक बना इस लगाने से, दिस इज बिकॉज लगाने से। अगर तो आपको लग रहा है लिंक बना, जो कि मेरे को लग रहा है इसमें बना, तो भैया टिक लगा दो पहले वाला कि भाई A and R are correct and this is the right explanation of A. और अगर आपको लग रहा है यार ये दिस इज बिकॉज लगाने से दोनों के बीच में, अ, लिंक तो नहीं है, कुछ पहला वाला कुछ कह रहा है, दूसरा वाला कुछ कह रहा है, दोनों अलग-अलग चीजें कह रहे हैं, तो भाई उस केस में आप सेकंड वाले पे टिक लगाओगे, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है ए। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, जो कि छठा क्वेश्चन है हमारे जीवन का, अ, जो कि आप 2 लाख रुपए का लगा लो, ठीक है। This in which of the following types a store retailer large low cost low margin high volume self service store attributes are designed to meet total needs of for food and household products. भैया इनमें से कौन सा ऐसा स्टोर है जो लो कॉस्ट पे काम करता है, बहुत लार्ज भी है, लो मार्जिन पे काम करता है, लेकिन हाई वॉल्यूम में डील करता है। अब देखो एक एक वर्ड को तोड़ते हैं। चलो, लार्ज मतलब बहुत बड़ा एरिया, बिग बिग, ठीक है। लो कॉस्ट मतलब के कॉस्ट जो होगी प्रोडक्ट्स की क्या होगी बच्चों, लो। मार्जिन क्या होगा, मार्जिन यानी मेरा प्रॉफिट, मेरा प्रॉफिट होगा यहाँ पर कम, ठीक है, मेरा प्रॉफिट है यहाँ पे बेटा कम, ठीक है। हाई वॉल्यूम मतलब, लेकिन मैं हाई वॉल्यूम का मतलब है कि मैं एक या दो प्रोडक्ट्स में नहीं डील करता, मैं 1 लाख प्रोडक्ट्स को एक साथ सेल करने की बात कर रहा हूँ। I am not selling 1 और 2 पीसेस टू any person, I am selling 1 lakh pieces, 1 lakh piece मैं एक साथ बेचता हूँ, ठीक है, हाई वॉल्यूम पे बेचता हूँ। Self service stores, self service मतलब भैया आपको खुद जाना है, खुद वहाँ पे वो खिसकानी है, वो, अ, क्या होती है वो जो भी होती है ट्रॉली सी खिसका के उसमें आप खुद ही सामान डालो जो जो आपको चाहिए, खाने की गोभी का फूल डाल दो, धनिया मिर्ची सब खरीद लो, कुछ ख-, और लेना है वो ले लो। Design to meet total needs of food and households, मतलब ना सिर्फ खाना बल्कि हाउस होल्ड का जो लगने वाला सामान है वो भी आपको मिलेगा उसमें। तो इसमें आपका आंसर देखते हैं, पहला कौन सा है, सुपर मार्केट, और दूसरा है सुपर स्टोर। अब ये दोनों पे मैं आता हूँ थोड़ी देर में, पहले डिस्काउंटेड स्टोर देख लेते हैं। डिस्काउंटेड स्टोर वो होते हैं जहाँ पर, अ, जैसे हम यहाँ पे हम अपना क्रोमा का एग्जाम्पल ले लेते हैं, या अगर आप बाहर देश में जाओ, यूएसए कनाडा वगैरह जाओगे तो वहाँ पे आपको वॉलमार्ट, बेस्ट बाय के स्टोर मिलेंगे। अब ये क्या करते हैं, ये लोग जनरली इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में डील करते हैं और ये लोग बहुत बड़े-बड़े डिस्काउंट्स देते हैं अपने प्रोडक्ट्स पे, अच्छे-अच्छे ऑफर लगा देते हैं। जैसे क्रोमा वाले भी लगा देते हैं कि एसबीआई का कार्ड है, एचडीएफसी का कार्ड है, तो भाई आपको 10,000 का डिस्काउंट। तो ये डिस्काउंटेड स्टोर डिस्काउंट पे ही काम करते हैं, ये खरीदते ही लोग यहाँ पे डिस्काउंटेड सामान है, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं कन्वीनियंस स्टोर। कन्वीनियंस स्टोर का मतलब है किराने की दुकान, जो आपके घर के आसपास गली नुक्कड़ में मिल जाती है आपको किराने की दुकान। तो कन्वीनियंस स्टोर मतलब जहाँ पर आप राशन पानी खरीद लो अपना डेली डेली का जो आप खाना पीना खाते हो, चिप्स ले आए, कॉक ले आए और आटा वाटा खरीद लाए, ये कन्वीनियंस स्टोर। उसके बाद है आपका सुपर स्टोर और सुपर मार्केट। अब देखो सुपर मार्केट क्या होती है, आप लोग गए होगे रिलायंस रिलायंस का फ्रेश, रिलायंस फ्रेश, ठीक है, सुपर मार्केट। वहाँ पे क्या है, आपको सारी आइटम्स मिल जाएँगी, ए टू जेड, बॉटल भी मिल जाएगी, सब्जियाँ भी मिल जाएगी, रिलायंस फ्रेश में सारी आइटम्स मिल जाएँगी, ठीक है। और सुपर स्टोर भी बिल्कुल उसके जैसा ही होता है। अब देखो दोनों में डिफरेंस क्या है, मैं बताता हूँ। ये नीचे देखो क्या लिख के आ रहा है, लिखा है in summary a super market and a super store both are retail stores that are select wide range of goods which are, हाँ ठीक है। अब देखो ये क्या कह रहा है, इन दोनों में फर्क क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है, दोनों सेम चीज कर रहे हैं, बट सुपर मार्केट और सुपर स्टोर में ये फर्क है कि सुपर मार्केट में फूड आइटम्स में डील किया जाता है, जबकि आ, हमारा सुपर स्टोर में नॉन फूड आइटम्स में डील किया जाता है, ठीक है। तो नॉन फूड आइटम आइटम्स, ठीक है, में डील किया जा रहा है सुपर स्टोर में, और सुपर मार्केट में फूड प्लस नॉन फूड। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया भैया वन, ठीक है। आप जीत चुके हैं दो लाख रुपए। आगे चलते हैं चार लाख रुपए के लिए। लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ठीक है भैया, पैसे वैसे नहीं देने वाला मैं आपको, लग रहा हो कि कल यार हमने तो सॉरी सर मेरे चार लाख कहाँ है, ठेंगा मिलेगा ठेंगा, बाबा जी का ठुल्लू, ठीक है। आगे चलो क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, कस्टमर पार्टनरिंग, ठीक है। कस्टमर्स पार्टनरिंग का मतलब क्या है, कस्टमर्स के साथ पार्टनरशिप कर लो, कस्टमर को पूछो भैया क्या चाहिए आपको, व्हाट डू यू वांट, क्या पसंद है आपको, हम वही बनाएँगे आपके लिए। Working more closely with customer to add value to their operations, customer के साथ मिलकर काम करो, उनसे पूछो भैया क्या चाहिए, उनको बोलो उनके लिए प्रोडक्ट बना दो। ये हो गया पहला वाला सही, ये तो बहुत सिंपल है, ए का वन, ठीक है। अनकवरिंग देखते हैं, अनकवरिंग का मतलब क्या होता है, एक बार पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Using data mining and other analytical tools methods to develop deep insight into customers and how they behave. Customer को समझो, कस्टमर को जानो, डीप इनसाइट्स क्या चल रहा है उसके दिमाग में वो समझने की कोशिश करो। उसके लिए हमने डेटा माइनिंग के टेक्निक्स लगा दिए, एनालिटिकल टूल्स लगा दिए, ताकि हम उनको समझ सकें क्या चल रहा है उनके दिमाग में, क्या चल रहा है, वो क्या करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेकंड वाला। थर्ड वाला पढ़ते हैं, studying the best practised companies to improve performance. भाई हमें पता है हम इस सेगमेंट में, लेट्स सपोज हम लोग mobile phone बनाने वाली कंपनी है। तो हम देखेंगे यार हमारी लाइन में सबसे बेस्ट कंपनी कौन सी है, टॉप पे कौन चल रहा है आज की डेट में। अच्छा एप्पल है, एप्पल चलो ठीक है, एप्पल को कॉपी करते हैं या एप्पल को समझते हैं करता क्या है ये, उसी को हम कॉपी करेंगे, ठीक है। बेंचमार्क सेट कर दिया भाई, एप्पल करता है ऐसे, इतना मस्त काम करता है एप्पल, तो भाई इसी को कॉपी करो, इसी को देखो, इसका सेट कर दो, बेंचमार्क कर दो कि भाई इसी लेवल पे आना है हमें। अब अगला क्या है, factoring the interest of consumers, employees, shareholders and other stakeholders into activities of the enterprise. Factoring the interest of consumers, consumer को क्या चाहिए आपसे, एम्प्लॉय को क्या चाहिए आपसे, शेयर होल्डर को क्या लेना है आपसे, और आपका आ, हाँ एंटरप्राइज में क्या क्या चीजें चाहिए आपको, तो ये सारा आ जाएगा आपका किसमें, आपका ब्रॉडनिंग में। ब्रॉडनिंग समझना, ब्रॉड करो, इंटरेस्ट ऑफ कंज्यूमर को समझो, अपना दिमाग ब्रॉड करो, एम्प्लॉइज का इंटरेस्ट को समझो, अपना दिमाग ब्रॉड करो, शेयर होल्डर्स को समझो, अपना दिमाग ब्रॉड करो, ठीक है। अनकवरिंग रह गया बच्चों किसके लिए, कि भाई हमारे को दिमाग के अंदर क्या चल रहा है, वो कैसा बिहेव करते हैं, उनके दिमाग में डीप इंसाइट्स क्या है, अनकवर करो, उनको खोल के देखो क्या है उसके अंदर। तो इसका आंसर नंबर टू हो गया है, एक बार आप चेक कर लेना। Thank you so much to be with connected with me, बहुत फायदा हुआ मेरा। बाय।